Hello friends, मेरा नाम है आपिदेक and welcome to Texore Okay, क्या आप अपने Motorola के किसी भी phone में screen record करते हैं तो screen record करने के बाद उसमें आवाज नहीं आती है क्या आप जाना चाहते हैं जब भी आप phone से screen के recording करते हैं वीडियो तो record हो जाती है पर उसमें से कोई भी voice नहीं आती है तो ये problem को सही करने के लिए video ध्यान से देखते रहिए तो सबसे पहले यहाँ पर एक चीज हमेशा देख लीजिए आप notification बार को नीचे लाए और यहाँ पर ऐसा side में जाकर देख ले mic access यहाँ पर इस तरीके से available है या तो नहीं यहाँ पर mic access blocked नहीं होना चाहिए बहुत से लोग यहाँ पर यह block कर देते हैं जिसकी वजह से उनकी voice record नहीं होती है ठीके तो आप इसे यहाँ से on कर दे अब देखिए यह problem मुझे भी आई थी मुझे नहीं मेरी sister को आई थी वो screen record कर रही थी अपने phone में तो screen की voice record नहीं हो रही थी तो वो मेरे पास आई phone मुझे उसने दिया बोला भाई देखिए यह problem आ रही है तो मैंने क्या किया मैंने simply सबसे पहला step यहीं लिया मैंने कि अपने phone को एक बार restart कर दिया restart किया और उसके बाद screen recording की आवाज आने लगी तो आप भी simply क्या करें अपने phone के पावर बटन को लॉंग प्रेस करें और restart यहां से कर दें अपने phone को restart होने के बाद जैसे ही phone on होगा उसके बाद आप screen record करें आपकी आवाज आने लग जाएगी उमीद करता हूँ आप समझ गया होंगी वीडियो पसंद आई हो टेक्स बोर को सब्सक्राइब सरूर कर दें